हेलो दोस्तों, आप सभी का All About Socius में स्वागत है और ये समाजशास्त्र की एमसीक्यू सीरीज़ है। और आप लोगों में से कुछ लोगों का ये रिक्वेस्ट था कि आ, मैम कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन करवा दीजिए एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो मुझे लगा कि कोई और क्वेश्चन क्यों क्यों नहीं हम लोग जो यूजीसी नेट का पेपर जो होता है उसका अपना एक स्टैंडर्ड होता है। तो अभी तो मान लेते हैं कि ऑनलाइन एग्ज़ाम्स होते हैं, लेकिन जो ऑफलाइन एग्ज़ाम्स हुए थे उनके पेपर के कलेक्शन वेबसाइट पे ऑलरेडी है, तो क्यों नहीं पहले उन कुछ क्वेश्चंस हैं, क्योंकि वो एक स्टैंडर्ड क्वेश्चन है और जिनको हम लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है, तो क्यों नहीं सबसे पहले हम लोग उसी को डिस्कस कर लेते हैं। तो मैं सबसे पहले आज जो है वो आप लोग देख सकते हैं पेपर सेकेंड sociology का है और ये जून जो है दो हज़ार चौदह का पेपर है। तो ये आप लोग चाहिए तो आप लोग वेबसाइट पे जाके क्वेश्चन पेपर देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने इसे मेंशन किया है और आज इसी क्वेश्चन पेपर के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। इसमें फिफ्टी क्वेश्चंस हैं और उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चन पेपर आप लोगों को, क्योंकि कुछ लोगों को जो है वो हिंदी के टर्म्स में प्रॉब्लम होती है, कुछ लोगों को जो है वो इंग्लिश के टर्म्स से प्रॉब्लम होती है। तो हालांकि हम लोग क्वेश्चन पेपर जो है वो हिंदी में डिस्कस करेंगे, लेकिन मैंने यहाँ पे इसका जो इंग्लिश फॉर्मेट में है क्वेश्चन उसको भी मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया है। तो अगर जिन साथियों को अगर प्रॉब्लम हो रही होगी हिंदी में तो वो आप लोग इंग्लिश में भी देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं फॉर एग्जांपल पहले क्वेश्चन की ही बात करूँ तो पहला क्वेश्चन जो दिया है कि a statement of relationship between variables to be tested is known as, तो इसका करेक्ट आंसर हाइपोथेसिस है। इसी तरीके से आप लोग विभिन्न जो क्वेश्चन है मैं यहाँ पे मेंशन कर दी हूँ, तो उसको आप लोग देख सकते हैं एक बार, या तो फिर शार्पली हम लोग जस्ट डिस टिक करते जाते हैं करेक्ट आंसर कौन सा है, और फिर आप लोग बाद में इसको अगर कहीं डाउट रहेगा तो देख लीजिएगा। सेकंड क्वेश्चन है कि for Marx human potential is actualised, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी है, in the objectification of products. इसको हम लोग हिंदी में समझ लेंगे। थर्ड क्वेश्चन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं दिया है a relationship in which change in one variable always induce change in another variable is known as, तो ये काज एंड इफेक्ट, जो कारण और प्रभाव रिलेशनशिप होता है, संबंध होता है, ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है who among these theorist were the intellectual fountain heads of conflict theories, तो सबसे पहला नाम तो कार्ल मार्क्स का आता है, ये आप लोगों को पता ही है, तो कार्ल मार्क्स इसमें मेन आते हैं। ऐसे ही हम लोग अगर फिफ्थ क्वेश्चन की बात करें तो given below are two statement One labelled as assertion and the other labelled as reason. अब हम लोग असर्शन देख लेते हैं। Both Lewis Lewis Coser and Randall Collins are grouped under the conflict school. तो आप सभी को पता है कि लेविस कोजर जो हैं और रैंडल कॉलिंस जो हैं ये दोनों के दोनों जो हैं वो कॉन्फ्लिक्ट स्कूल से आते हैं। Both of them highlight the function of conflict in maintaining the society. तो फंक्शन ऑफ कॉन्फ्लिक्ट के बारे में सिर्फ लेविस कोजर ने बात की है, रैंडल कॉलिंस ने नहीं बात की है। तो यहाँ पे जो है वो करेक्ट आंसर जो होगा वो A is true but R is false. ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग अगर देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं सिक्स है, the reason of insurgency in the north eastern region. तो मेन रीज़न क्या होता है, ये जो है वो ethnic conflicts and development deprivation होता है। तो ये आप लोग अभी हम लोग हिंदी में इसको समझेंगे। आप लोग जस्ट मैं पहला पेपर सॉरी पहला पेज जो है वो मैं डिस्कस कर ले रही हूँ इंग्लिश में, बाकी आप लोग मैं इसको इस पे है ही है, आप लोग एक बार खुद देख लीजिएगा। और असर्शन है सेवेंथ क्वेश्चन का कि Townsend asserts that poverty can be defined objectively only in term of the concept of relative deprivation. तो ये करेक्ट है। Society determines people's need pattern of food consumption. तो ये जो ऑप्शन है ये भी आप लोगों का करेक्ट है, लेकिन इन दोनों में कोई रिलेशन नहीं हमें दिखता है। तो इसका करेक्ट आंसर है कि both assertion and reason are true but R is not the correct explanation of A. अब हम लोग इसको हिंदी में देख लेते हैं। यहाँ से अब हम लोग हिंदी में डिस्कस करेंगे। पहला पेपर पहला पेज तो हम लोग इंग्लिश में डिस्कस कर लिए हैं। जिन परिवर्तनों का परीक्षण किया जाना है उनके बीच संबंध को क्या कहते हैं? तो करेक्ट आंसर है परिकल्पना कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मार्क्स के अनुसार मानव की प्रच्छन्न क्षमता कार्य रूप में परिणत होती है। इसका करेक्ट आंसर है उत्पादों के लक्ष्य निरूपण में। तीसरा क्वेश्चन है उस संबंध को क्या कहते हैं जिसमें एक चर में परिवर्तन सदैव दूसरे चर में परिवर्तन को उत्प्रेरित करता है। इसका करेक्ट आंसर जो है वो कार्य और प्रभाव संबंध है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन से सिद्धांत शास्त्रीय संघर्ष सिद्धांतों के बौद्धिक मूल स्रोत माने जाते हैं? तो इसमें नाम कार्ल मार्क्स और मैक्स वेबर का आता है। पांचवा क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, एक को अभिकथन तथा दूसरे को कारण कहा गया है। अभिकथन क्या है? लेविस कोजर तथा रैंडल कॉलिंस दोनों ही संघर्ष विचारधारा के अंतर्गत रखे जाते हैं, तो ये करेक्ट है। दोनों ही समाज के भरण पोषण में संघर्ष के कार्य पर बल देते हैं, तो संघर्ष के कार्य पर जिसने बल दिया है वो लेविस कोजर हैं, इसलिए इसका करेक्ट आंसर जो है वो बी है कि ए सही है परंतु आर जो है वो गलत है।
पूर्वोत्तर क्षेत्रों में विद्रोह के कारण कौन से हैं? तो प्रजातीय संघर्ष तथा विकास वंचन है इसका मेन कारण। अगला प्रश्न देख लेते हैं। टाउनसेंड ने बल देकर कहा है कि वस्तुनिष्ठ रूप में गरीबी को केवल सापेक्षिक वंचन के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, तो ये करेक्ट है। समाज लोगों की आवश्यकताओं तथा खाद्य सामग्री के उपभोग का निर्धारण करता है, ये भी करेक्ट है। लेकिन जो आर है वो ए का सही सापेक्षिक वंचन की बात सही है, लेकिन इसका इससे कोई रिलेशन नहीं है, इसलिए करेक्ट आंसर जो है वो डी हो जाता है। यहाँ पे मैं आप लोगों को आठवां क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, जो गॉड इज सोसाइटी किसने कहा है या गॉड इज सोसाइटी डिवाइनाइज, तो ये एमिल दुर्खीम है, आप लोगों को पता है। वहीं पे अगर बात करें कि अगर ठीक है, मैं इसको नेक्स्ट हम लोग, आप लोग क्वेश्चन जस्ट मैं यहाँ पे मेंशन कर दी हूँ, आप लोग देख लीजिए, क्योंकि बहुत लंबा समय लग जाएगा इंग्लिश और हिंदी दोनों को डिस्कस करने में, तो मैं जस्ट आप लोगों को इधर मेंशन कर दी हूँ, आप लोग देख लीजिए। हिंदी में हम लोग इसको डिस्कस कर लेते हैं। यह किसका सुझाव है कि ईश्वर दैवीकृत समाज है? तो ये आप लोगों को सबसे पहला नाम ही आता है, ईश्वर दैवीकृत समाज है, ये बात ही एमाइल दुर्खीम ने कही है। भारतीय परिवार में माता पिता अपनी पुत्रियों को ससुराल में उत्तम पत्नी पुत्री के रूप में बनने के लिए तैयार करते हैं, यह किसका उदाहरण है? तो ये आप सभी को पता है कि ये जो है प्रत्याशित समाजीकरण के अंतर्गत आता है, क्योंकि ये प्रत्याशित होता है कि हमें आगे क्या बनना है। निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत यह कहता है कि अन्य लोगों के साथ अंतर्व्यवहार में लोग स्वहित से अभिप्रेरित होते हैं? तो ये जो है वो विनिमय का सिद्धांत है। अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। सूची एक की मदों को सूची दो की मदों से सुमेलित करना है। तो यहाँ पे अगर हम सबसे पहले अगर हम देखें जो सबसे इजी है उसी को हम लोग देखते हैं, the power elite. The power elite की बात सी डब्ल्यू मिल्स करते हैं। तो अगर बी का हम लोग तीसरा मैच करते हैं, यहाँ पे बी का तीसरा मैच होता है ऑप्शन सी, एक ही ऑप्शन से आप लोगों का करेक्ट हो जाता है। और हम लोग देख लेते हैं एक का फिर फोर होगा, तो सोशल क्लास एंड स्ट्रेटिफिकेशन की बात सॉन्डर्स पी करते हैं या पी सॉन्डर्स करते हैं। क्लास सिटी एंड पावर की बात एम कैस्टेल करते हैं। क्लास इन मॉडर्न सोसाइटी की बात टी बी बॉटोमोर करते हैं। तो ये हम लोग यहाँ पे सुलेमित सॉरी सुमेलित कर चुके हैं। अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। समाज सामाजिक कार्य को समझने का विज्ञान है, very very easy, Max Weber का यह है कथन। इम्परेटिवली कोऑर्डिनेटेड एसोसिएशन, ये अगर आप लोगों को नहीं याद हो तो जस्ट ये टर्म ही आप लोग याद कर लीजिएगा, ये टर्म ही जुड़ा हुआ है राल्फ डैरेनडॉर्फ से। तो उम्मीद है कि आ, आप लोगों को ये जो टर्म्स हैं ये आ, याद होगा भी, अगर नहीं याद होगा तो आप लोग ज़रूर से इसको याद कर लीजिएगा। कुछ नहीं है, इम्पेरेटिवली कोऑर्डिनेटेड एसोसिएशन का जो टर्म है ये एक ही टर्म के रूप में राल्फ डारेनडार्फ के लिए यूज किया जाता है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, एमिल दरखाइम के अनुसार धार्मिक कार्य व्यापार को किस रूप से बेहतर ढंग से समझा जा सकता है? तो ये है समाज की एकता तथा स्थायित्व में योगदान करना। बाकी ऑप्शन भी आप लोग देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि अभिकथन है कि भाई भतीजावाद, पक्षपात तथा भ्रष्टाचार भारतीय समाज में बढ़ गए हैं, तो ये बात सही है। और राजनीतिक, इसका रीज़न क्या है कि राजनीतिक इच्छा की कमी के कारण ऐसी स्थिति उत्पन्न हुई है, तो ये भी बात सही है। अर्थात इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी है, ए और आर दोनों सही है। यहाँ पे मैं इंग्लिश का मेंशन कर दी हूँ, आप लोग चाहिए तो आ, क्लिक करके आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और बाकी मैं इसको स्लोली स्लोली आगे बढ़ाती हूँ, आप लोग क्वेश्चन देख सकते हैं इंग्लिश में कैसे दिया हुआ है। ओके, इसके बाद से फिर हम लोग हिंदी का जो क्वेश्चन है उसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। ओके, मुस्लिम संप्रदाय में पाया जाने वाला विवाह अस्थायी रूप से मुता कहलाता है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, अभिकथन है कि भारतीय सॉरी ग्रामीण भारत में पिछले दो दशकों में महिला सशक्तिकरण हुआ है, तो ये करेक्ट है। और तिहत्तरवें संविधान संशोधन ने ग्रामीण भारत की महिलाओं की सशक्तिकरण किया है, तो ये भी बात सही है। तो ये दोनों ऑप्शन सही है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर बी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में शिक्षा का निजीकरण शिक्षा के व्यवसायीकरण की ओर अग्रसर हो रहा है, तो ये कथन तो बिल्कुल सही है। अगर कथन और कारण की बात करें तो कथन तो बिल्कुल सही है। कारण इसका दिया गया है कि शिक्षा के व्यवसायीकरण ने अनेक गरीब सुपात्र छात्रों को गुणवत्तापूर्वक शिक्षा से वंचित कर दिया है, तो इसको हम इसका एग्जैक्ट कारण नहीं मान सकते हैं। इसलिए अगर देखा जाए तो अभिकथन और कारण ये दोनों के दोनों करेक्ट हैं, लेकिन आर जो है वो एक ही सही व्याख्या नहीं है। संगठन संघर्ष के अखाड़े हैं, यह कथन किसका है? तो ये ये भी एक की टर्म के रूप में यूज किया जाता है, रैंडॉल कॉलिंस का है। संघर्ष जो संगठन है वो संघर्ष के अखाड़े हैं, ये बात रैंडॉल कॉलिंस करते हैं।
अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। यह सुझाव किसका है कि संघर्ष का समाज में प्रकार्यात्मक महत्व है? Very very easy question, Lewis Coser के अलावा और कोई कहा ही नहीं है। सूची एक को दो से सुमेलित कीजिए। इसमें हम लोग अगर सबसे पहले सी का हम लोग दूसरा देख लेते हैं, अल्फ्रेड सुज हैं, परिघटना विज्ञान से जुड़े हुए हैं। वहीं पे जी एच मीड का जो है वो प्रतीकात्मक अंतर्व्यवहारवाद है। तो दो हम लोग ऑप्शन पहले मैच करते हैं। बी का फोर, बी का फोर एक ही में मैच हो रहा है, आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे एक का पांचवा है, राल्फ डारेनडार्फ जो है वो संघर्ष एवं सत्ता की बात करते हैं, तो बात सही है, कन्फ्लिक्ट और अथॉरिटी की बात इन्होंने की है। और लेविस कोजर जो हैं इनका आप सभी को पता है, बहुत ही इजी है, सामाजिक संघर्ष के कार्य। तो ये अभी जस्ट इसके पहले हम लोग वही डिस्कस किए हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन संघर्ष परिदृश्य को प्रतिबिंबित नहीं करता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हम संघर्ष की बात हो रही है यहाँ पे, तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो समाज के अंगों की जटिल प्रणाली के रूप में देखा जाता है जो विभिन्न आवश्यक कार्यों के निष्पादन के लिए परस्पर क्रिया करते हैं। तो ये हमारा संघर्ष परिदृश्य नहीं है बल्कि प्रकार्यात्मक यानी फंक्शनल कॉन्सेप्ट हमको देखने को यहाँ पे मिलता है। ये आप लोगों को इंग्लिश के क्वेश्चन दिख रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं। तो आ, आप लोग चाहिए तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इन क्वेश्चंस के, क्योंकि समटाइम्स होता है कि हिंदी में जो क्वेश्चंस होते हैं उसमें टर्म्स कुछ होते हैं तो आ, समझ में नहीं आते हैं, इसलिए आप लोग इसको देख लीजिए। और अभी हम लोग हिंदी के क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन है कि सूची एक की मदों को सूची दो की मदों के साथ सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर जो है वो चुनिए। तो इसको हम लोग देख लेते हैं, ये सूची है और ये जो है ये ऑप्शन दिख रहा है। ओके, यहाँ पे अभी हम लोग देख लेते हैं जे डब्ल्यू बी डुगलास हैं, आ, कुछ ये आ, ये बोलेंगे थिंकर्स हैं और उनकी दी हुई कुछ बुक्स हैं। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो इवान इलीच की हम लोगों को सबसे पहली ही बुक दिखती है, एकदम सिंपल सामने ही मैच हो रहा है कि डी का फोर है। तो डी का फोर हम जो देखेंगे वो एक ही में मैच हो रहा है। यहाँ पे ए का थ्री ये हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे। आ, एक मिनट, आ, कुछ D schooling society Ivan Illich, एक मिनट, J W B Douglas, D H Hargreaves, S Bowles, H Gintis की बात है। आ, इसको हम लोग एक मिनट मैच करते हैं। क्या एक का थ्री, ओ सॉरी हमने मैच ही गलत कर दिया है, बी का फोर मैंने मैच कर दिया है यहाँ पे। आ, मैं हाँ अभी करेक्ट करती हूँ। ओके, करेक्ट आंसर जो है वो हमको ये दिख रहा है क्योंकि डी का फोर हमें यहाँ पे दिख रहा है, एकदम सीधे सीधे मैच हो रहा है। इवान इलिच की जो है वो डी स्कूलिंग सोसाइटी है, तो एक ऑप्शन से ही हम लोग यहाँ पे एक ऑप्शन तो नहीं बोलेंगे, ये हमारा सी भी मैच हो रहा है। ओके, बट जो करेक्ट आंसर है वो ए है और इसमें हम लोग इसके हिसाब से एकदम जे डब्ल्यू बी डुगलास का the home and the school है, डी एच हार्गिव्स का social relations in a secondary school है, एस बोल्स तथा एस गिंटिस का स्कूलिंग इन कैपिटलिस्ट अमेरिका है। तो ये आप लोग बुक्स के नेम हैं जो, और ये जो थिंकर्स हैं इनको आप लोग ज़रूर अलग से नोट कर लीजिएगा क्योंकि ये सेपरेट सेपरेट क्वेश्चन के रूप में भी पूछ दिए जाते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। इस दृष्टिकोण की वकालत किसने की है कि समाजशास्त्र का अध्ययन क्षेत्र जो है वो दैनिक जीवन की सहज बुद्धि है? तो ये जो है परिघटना विज्ञान से संबंधित विचार है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है कि निम्नलिखित में से कौन अनोन्य क्रियावाद का एक तत्व नहीं है? तो अनोन्य क्रियावाद में हम किसको नहीं देखते हैं ये हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम ईगो की बात, हम यहाँ पे अहम की बात नहीं देखते हैं, स्व की बात देखते हैं, प्रतीक की बात देखते हैं, रोल टेकिंग की भी बात हम देखते हैं अनोन्य क्रियावाद में। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हमारा अहम अर्थात द ईगो है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि अभिकथन और कारण के रूप में दिया गया है और कथन ये कहता है कि दलितों में अलगाव का भाव बढ़ रहा है। तो अगर हम देखें तो ये बात सही है और दलितों के हाल के वर्षों, दलितों पर हाल के वर्षों में अत्याचार बढ़ा है, ये इसके पीछे कारण बताया गया है। इसी कारण से दलितों में अलगाव का भाव जो है वो बढ़ रहा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी है क्योंकि ये दोनों की दोनों बातें सही हैं। अगला क्वेश्चन है कि सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर चुनिए। तो यहाँ पे कुछ राइटर्स दिए गए हैं और उनकी कुछ बुक्स दी गई हैं। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि अगर जी होमांस की बात करें तो इनकी बुक द ह्यूमन ग्रुप सबसे पहले आती है, तो इसी से हम लोग मैच करके देखेंगे। ये हमारा करेक्ट आंसर जो है ए का फोर, ए का फोर हम लोगों को करेक्ट आंसर डी दिख रहा है। बी का तीसरा है, कार्ल राइट जो कार्ट राइट जो है वो ग्रुप डायनेमिक्स है। और एम एस ओमस्टेड की जो बुक है वो है द स्मॉल ग्रुप, और आर एस टर्नर जो है वो है कलेक्टिव बिहेवियर्स। एक मिनट, डी का, हाँ एक मिनट, एक मिनट, डी का वन मिनट, ए का फोर हो गया, बी का हाँ करेक्ट है, सी का वन करेक्ट और डी का टू ओके करेक्ट है। तो यहाँ पे एक मिनट, आप लोगों को शायद नहीं दिख पाया होगा, मैं यहाँ पे मैच तो मैंने कर दिया था, यहाँ पे आप लोग ऑप्शन देख सकते हैं। क्योंकि मैंने क्वेश्चन बहुत छोटे छोटे दिखते हैं तो इसको जूम करके मैंने किया है, तो समटाइम्स हो सकता है कि आप लोगों को कुछ पोर्शन इसका नहीं दिख रहा होगा, बट मैं उसको फिर सेंटर में ला रही हूँ ताकि आप लोगों को ईजिली जो है वो दिख सके। अच्छा, अगला क्वेश्चन है कि भूमिका प्रत्याशा से संबंधित पुरस्कार तथा दंड को क्या कहते हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है दंडोपाय। तो इसको हम लोग एक बार थोड़ा दंडोपाय करके जो दिया है इसको हम लोग देख लेते हैं इंग्लिश टर्म में क्या कहते हैं, तो ये आप लोगों को दिख सकता है, ये जो है सैंक्शंस कहलाते हैं। तो आप लोगों को अभी क्लियर हो गया होगा कि रिवार्ड और पनिशमेंट जो है वो किससे रिलेटेड होता है, तो वो सैंक्शन से रिलेटेड होता है। ओके, ये आप लोगों को इंग्लिश का क्वेश्चन है, आप लोग देख लीजिएगा। ओके, मैं बढ़ा रही हूँ इसको आगे। ओके ओके, अभी हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन जो है, सूची वन की मदों को सूची सेकेंड की मदों से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर चुनिए। तो यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सेंटर में कर दूँ, हाँ अभी ठीक है। तो ये आप लोगों को आ, कुछ कॉन्सेप्ट दिख रहे हैं और या ये बोलें कि ग्रुप्स के बारे में किसने आ, किस ग्रुप के बारे में बात की है और यहाँ पे विचारक हैं। तो यहाँ पे सूची वन है, सूची टू है, उसको हम लोग देखते हैं। तो ट्वेंटी नाइन में करेक्ट आंसर अगर हमको दिखता है तो सबसे पहले अगर बात करें प्राथमिक समूह की, तो ये आप सभी को पता है कि ये सी एच कूले के द्वारा दिया गया है।
ओके, संदर्भ समूह की बात किसने की है? तो अब इसी पे हम लोग देख लेते हैं पहले, ठीक है, इजीली मैच कर लेते हैं पहले, अगर मैच होता है तो। तो ए का फोर, ए का फोर का मतलब ये है कि ये करेक्ट आंसर जो है वो डी है। तो ए का फोर हो गया। अभी बी का आर हाइमन, आप सभी को पता है संदर्भ समूह की बाद में बात आर के मर्टन ने की है, लेकिन सबसे पहले आर हाइमन ने किया था। आंतरिक समूह और बाह्य समूह समूह की बात किसने की है? तो ये आप सभी को पता है डब्ल्यू जी सुमनर ने की है। और संगठित समूह की बात रॉबर्ट बेस्टेड ने की है। तो ये आप लोगों का करेक्ट आंसर जो है वो डी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक क्रिया का उदाहरण नहीं है? तो यहाँ पे कुछ क्रियाएं दी गई हैं। बाईसाइकिलों के आपस में टकराने के पश्चात दो व्यक्ति आपस में लड़ते हैं, तो ये तो सामाजिक क्रिया का उदाहरण है। बाईसाइकिलों के आपस में टकराने के पश्चात दो व्यक्ति आपस में खेद प्रकट करते हैं, तो दोनों एक दूसरे से इंटरेक्शन कर रहे हैं, अर्थात ये सोशल एक्शन हुआ। अच्छा, दो साइकिलिस्ट एक दूसरे की ओर ध्यान दिए बिना अपने अपने मार्ग पर बढ़ रहे हैं, तो ये इसका करेक्ट आंसर है कि ये सोशल एक्शन नहीं है। बाकी जो है दो साइकिलिस्ट प्रतिकूल दिशा में आ रहे हैं और वे एक दूसरे को मार्ग देने का प्रयास कर रहे हैं, तो ये भी हमारा सोशल एक्शन के अंतर्गत आएगा। ओके, अगला प्रश्न है, ये एक बुक का नाम दिया गया है, इसको आप लोग जरूर से याद रखिएगा। बुक है कि an outline of social psychology, ये बुक किसकी है? तो ये बुक जो है करेक्ट आंसर है मुजफ्फर शरीफ की बुक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। थर्टी टू है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ये बार बार परीक्षाओं में पूछ दिया जाता है। निर्धनता की संस्कृति यानी कि <clears throat> सॉरी कल्चर ऑफ पॉवर्टी की बात किसने की है? तो ये बात आस्कर लेविस ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और प्रदत्त कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो ये सूची एक है और ये सूची दो है, इसमें संस्कृति की कुछ परिभाषाएं दी गई हैं जो कि आप सभी को यहाँ पे समझना है। तो अभी ये सारा एक पेज में तो नहीं आ पा रहा है, बट मैं कोशिश करती हूँ यहाँ पे, ठीक है, कुछ कुछ हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले तो संस्कृति पर्यावरण का मानव निर्मित अंश है, तो ये बात हस्कोविट्स ने की है, ये आप सभी को पता है। और जहाँ पे आप लोगों को ये परिभाषा में दिखेगा ज्ञान, विश्वास, कला, नैतिकता, विधि, रूढ़ी, ये सभी की बातें जो है वो ई बी टाइलर ने की है। तो ये ऑप्शन जो है वो ए का दूसरा है और बी का पहला है। अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं।
और मैच करके हम लोग देख लेते हैं। एक मिनट, हाँ ये आ, हम्म तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हम लोग फर्स्ट वन है। इसमें हम लोग ए का दूसरा और बी का वन हम लोग मैच कर चुके हैं। अभी अगला हम लोग मैच करेंगे। एक मिनट, ठीक है, पहले परिभाषा ही देख लेते हैं। तीसरे का सी है, तो ये सीधे सीधे इन्हीं की परिभाषा है। किसी समाज की संस्कृति उसके सदस्यों की जीवन शैली है, विचारों आदतों का संग्रह जिन्हें पीढ़ी दर पीढ़ी वह सीखते हैं, एक दूसरे में बांटते हैं और दूसरों तक संचार करते हैं। तो ये राल्फ लिंटन ने कहा था। और संस्कृति जीवन डिजाइन है जिसमें किसी विशेष समाज के सदस्यों का विश्वास है, तो ये बात सी क्लॉकहॉर्न ने कहा है। तो यहाँ पे आप लोग अभी ऑप्शन देख सकते हैं और ये ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर ए है, तो इसको आप लोग देख लीजिएगा। मैं यहाँ पे इंग्लिश के क्वेश्चन को मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया है, आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद से आप लोग चाहिए तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं बार बार बोल रही हूँ। ओके, एक मिनट, हम्म अभी आप लोग ये क्वेश्चन है, one minute. Okay, next question हम लोग देख लेते हैं। वह सिद्धांत जो लोगों को स्टेज प्रबंधकों के रूप में देखते हैं कि वे विश्व के समक्ष प्रस्तुत किए जाने वाले प्रभावों का प्रबंधन करते हैं, इस सिद्धांत को क्या कहते हैं? तो आप सभी को पता है कि इसके बारे में गाफमैन ने बात की है और इसका जो करेक्ट आंसर है वो <clears throat> नाट्य कला है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसका करेक्ट आंसर। स्टेज की बात ही जो front stage, back stage, acting की बात जो इन्होंने की है तो वो गाफमैन ने की है। इरविंग गाफमैन की ये कॉन्सेप्ट रही है और इसको हम लोग नाट्य कला कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी हर्बर्ट ब्लूमर के प्रतीकात्मक अन्योन्यवाद सिद्धांत का लक्षण नहीं है? तो यहाँ पे आप लोग जहाँ पे नहीं है होता है उसको आप लोग ज़रूर ध्यान दिया करिए। तो सबसे पहले हम लोग लक्षण कौन से हैं ये तो समझ में आ जाएंगे, कौन से नहीं है उसको हमें टिक करना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हमारा बी है।
समाज का सार अभिनेताओं और क्रियाओं से प्रा, प्राप्य है, तो ये जो है ये है आ, समाज बृहद संरचना से निर्मित है, तो ये इसका प्रतीकात्मक अन्योन्यवाद सिद्धांत का लक्षण नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं, वे प्रक्रिया अथवा नियम जिनका लोगों द्वारा पालन अपेक्षित होता है उन्हें क्या कहा जाता है। तो यहाँ पे बात अपेक्षा की हो रही है कि आखिर में ये हम उम्मीद करते हैं कि ये होना ही चाहिए, तो इसको हम लोग नॉर्म्स कहते हैं या फिर प्रतिमान कहते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं कि धर्म, विवाह, परिवार, जाति आदि उदाहरण हैं, तो ये किसके उदाहरण हैं? ये हम सभी को पता है कि ये सामाजिक संस्थाओं के उदाहरण हैं। ओके, अगला प्रश्न है कि प्रतीकात्मक अन्योन्यवाद का सामान्यतया किसे संस्थापक माना जाता है? तो अगर बात करें कि सामान्यतया अन्योन्य प्रतीकात्मक अन्योन्यवाद का संस्थापक किसे माना जाता है, तो ये जो है वो जी एच मीड को माना जाता है। अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। ओके, निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक स्तरीकरण का रूप नहीं है? तो यहाँ पे बात हो रही है सामाजिक स्तरीकरण के रूप की, और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि श्रेणी, जाति, लिंग, ये सभी के सभी जो हैं उस सामाजिक स्तरीकरण को इंडिकेट करते हैं, लेकिन धर्म जो है वो सामाजिक स्तरीकरण का रूप नहीं है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और प्रदत्त कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पे दो सूची दी गई है, मैं इसको यहाँ पे, हाँ अभी उम्मीद है कि आप लोगों को दिख रहा होगा, एक मिनट। ओके, ये कुछ बुक्स दिए गए हैं और इससे रिलेटेड थिंकर्स हैं, तो उसको हम लोग देख लेते हैं कि इसका करेक्ट आंसर कौन सा है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें the death of the family, तो ये बहुत ही फेमस बुक है डी कूपर की। तो इससे हम लोग अगर सी का तीसरा सी का तीसरा हम लोग देख रहे हैं, पहले ऑप्शन में ही मैच हो रहा है, इसी से हम लोग मैच कर लेते हैं। बाकी अगर नहीं भी पता है, the death of the family जो है वो डी कूपर का है, ये आप लोग याद रखिएगा। और बहुत सारे एग्ज़ाम्स में इस बुक को पूछ दिया गया है, इसलिए मुझे भी ये याद है। ठीक है, पहला जो है dependence and exploitation in work and marriage, तो ये बुक जो है वो डी एल बैंकर और एस एल एन की है। आप लोग सीधे सीधे मैच कर लीजिए, देख सकते हैं। The future of marriage J Bernard, the family and marriage in Britain R Fletcher की बुक है। तो ये आप लोग, मैं यहाँ पे अभी मैच भी मैंने दिखा दिया है, उम्मीद है कि अभी क्लियरली आप लोग ऑप्शन को दे ऑप्शन भी देख रहे होंगे और मैच जो ऑप्शन किया गया है उसको भी आप लोग देख रहे होंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पति द्वारा तलाकशुदा पत्नी को दिए जाने वाले अनुरक्षण भत्ते को क्या कहते हैं? तो ये आप सभी को पता है कि इसको क्या कहते हैं, इसको जो है वो निर्वाहिका कहते हैं। इसको इंग्लिश में टर्म जरूर आप लोग याद रखिएगा। हम लोग इसका इंग्लिश टर्म भी देख लेते हैं कि इंग्लिश टर्म में इसको क्या कहा गया है। इसी को एलिमोनी कहते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मेहर जो होता है वो तो शादी के समय दिया जाता है, तो इसलिए आप लोग मेहर और निर्वाहिका में कंफ्यूज मत होइएगा। ओके, यहाँ पे मैंने अब इंग्लिश के क्वेश्चन का मैंने लगा दिया है, ये आप लोग देख सकते हैं। और उसके बाद से फिर हम लोग हिंदी का क्वेश्चन है, लास्ट पेज रहेगा, उसको हम लोग डिस्कस कर लेंगे। ओके, तो ये आप लोग पढ़ सकते हैं। ओके ओके, बयालीसवां क्वेश्चन है कि संस्कृति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कौन सा सही नहीं है वो हमें देखना है। तो इसका जो हम लोग पहले देख लेते हैं, संस्कृति का विकास किया जाता है तो किया जाता है, ये करेक्ट आंसर है। संस्कृति और सभ्यता एक ही सिक्के के दो पक्ष होते हैं, ये भी कहा जाता है, ये भी सही है। संस्कृति गैर पदार्थक और सभ्यता पदार्थक पक्ष की ओर इंगित करते हैं, ये भी करेक्ट ऑप्शन है। संस्कृति है कि क्या हमारे पास है, जबकि सभ्यता है कि हम क्या हैं। तो ये जस्ट संस्कृति और सभ्यता की जो परिभाषा है उसको उल्टा कर दिया गया है और इसलिए जो कथन सही नहीं है संस्कृति के बारे में वो ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि निम्नलिखित में से किसने मार्क्स के सिद्धांत को बहुउद्देशीय विश्व की एकल कारणीय व्याख्या है ठहराकर आलोचना की है। तो यहाँ पे आप लोग ये कुछ क्वेश्चन जो ऐसे हैं कि ये विभिन्न परीक्षाओं में बार बार पूछ दिए जाते हैं, इसलिए आप लोग इस क्वेश्चन को वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कैटेगरी में रखा करिएगा। ओके, इसमें आपका करेक्ट आंसर जो है वो हम देखें तो इसमें जो आयोग की तरफ से आंसर जो आया था वो उनका ऐसा मानना था कि इनकी आलोचना मैक्स वेबर ने भी की थी और रैंडॉल कॉलिंस ने भी की थी। तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा कि इस टाइप का अगर क्वेश्चन है तो इन दोनों ऑप्शन में से अगर कोई भी थिंकर आते हैं तो वो करेक्ट आंसर हो जाएंगे, क्योंकि आयोग के द्वारा ए और सी दोनों ऑप्शन को करेक्ट माना गया है। चौवालीसवां क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं कि कार्ल मार्क्स ने ये गैप है के बीच वर्ग संघर्ष का जिक्र नहीं किया है। तो इन्होंने ऐसा कौन सा हमें ऑप्शन दिख रहा है जिसके बारे में इन्होंने बात ही नहीं की है? तो साधन संपन्न और साधन विपन्न की बात इन्होंने की है, बुर्जुआ और प्रोलेटेरिएट की बात की है, पूंजीवादी और श्रमिक वर्ग की बात की है, लेकिन धनी और निर्धन की बात इन्होंने नहीं की है। तो करेक्ट आंसर जो है वो धनी और निर्धन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि निम्नलिखित में से, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं पैंतालीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी समाजीकरण की एजेंसी नहीं है? ये तो बहुत सारे परीक्षाओं में पूछ दिया जाता है, तो इसका तो बहुत ही इजी है। मैंने भी इसको जो MCQ क्वेश्चन मैं पूछती हूँ डेली के उसमें, तो इसमें भी मैंने ये क्वेश्चन पूछा हुआ है और इसका करेक्ट आंसर है कि मीडिया नहीं है, परिवार, स्कूल और पीयर ग्रुप जो है वो आते हैं इसमें। ओके, छियालीसवां क्वेश्चन देख लेते हैं। ये है कि सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और प्रदत्त कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। यहाँ पे कुछ सिद्धांत दिए हुए हैं और उससे रिलेटेड जो है वो थिंकर्स दिए गए हैं। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं, सबसे पहले तो संघर्ष सिद्धांत को ही हम लोग ले लेते हैं, कार्ल मार्क्स से जोड़ देते हैं। तो सी का फोर, सी का फोर, ये आप लोगों को करेक्ट आंसर जो है वो एक ही बार में मिल गया। बहुत ही इजी है ये। एक का टू विकासवादी सिद्धांत की बात अगस्ट काम्टे ने की है। वहीं पे चक्रीय सिद्धांत की बात करें तो बी का जो है वो सोरोकिन ने की है चक्रीय सिद्धांत की बात। और अगर हम बात करें कि संरचनात्मक प्रकार्यात्मक उपागम की बात किसने की है तो ये जो है वो किंग्सले डेविस ने की है। तो इस तरीके से छियालीसवां जो क्वेश्चन है उसका करेक्ट आंसर जो है वो सी है। निम्नलिखित में से कौन सा समुदाय का तत्व नहीं है? अब यहाँ पे बात हो रही है समुदाय की और समुदाय का एलिमेंट कौन सा नहीं है ये हमें समझने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे आप लोग खुद एक बार सोचिए कि कौन सा नहीं हो सकता है। यहाँ पे भूभाग होता है, हम की भावना होती है, आत्मनिर्भरता होती है। कौन सा नहीं है तो उसका जो है वो करेक्ट आंसर है कि सांस्कृतिक वैविध्यता नहीं पाई जाती है। सांस्कृतिक समरूपता पाई जाती है लेकिन वैविध्यता या वैविध्य नहीं है। ओके, अगला प्रश्न है कि प्राथमिक समूह मानवीय प्रकृति की नर्सरी है, इसका प्रतिपादन किसने किया है? तो ये कथन किसके द्वारा कहा गया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो चार्ल्स एच कूले हैं, सी एच कूले हैं। तो प्राथमिक समूह जो है वो मानवीय प्रकृति की नर्सरी है, ये कथन जो है वो सी एच कूले के द्वारा कहा गया है, ये आप लोग याद रखिएगा। बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक बुक है सोसाइटी इन इंडिया, इनके लेखक कौन हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो डेविड जी मैंडलबाम है। सोसाइटी इन इंडिया बुक जो है वो डेविड जी मैंडलबाम के द्वारा लिखी गई है। आखिरी क्वेश्चन आज का जो है वो है कि यह किसकी युक्ति है कि परिवार वे कारखाने हैं जहां मानव व्यक्तित्वों का उत्पादन होता है। बहुत ही ज़्यादा फेमस कोट है ये, ये आप लोग ज़रूर याद रखिएगा। मुझे लगता है कि आप लोगों को पता होगा, अगर नहीं पता होगा तो भी आप लोग इसको ज़रूर याद रखिएगा। ये बात टालकट पार्सन्स ने की थी कि परिवार वे कारखाने हैं जहां मानव व्यक्तित्वों का उत्पादन होता है। तो ये जो है इसका करेक्ट आंसर टालकट पार्सन्स है। ओके दोस्तों, उम्मीद है कि आज आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया होगा, एंजॉय किए होंगे आप लोग, क्योंकि क्वेश्चंस का अपना एक स्टैंडर्ड है और आप लोगों का उम्मीद है कि हम लोग एक लेक्चर में 50 क्वेश्चन ऑलमोस्ट हम लोगों ने कवर कर लिया और पेपर थर्ड जो रहेगा उसमें 75 क्वेश्चन रहेगा। तो इस तरीके से भी अगर हम लोग जो एटलीस्ट UGC NET का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो हमें आ, उसकी वेबसाइट पे है अवेलेबल, उसको हम लोग डिस्कस कर लेंगे तो मुझे लगता है कि बहुत सारे MCQ क्वेश्चन जो हैं जो कि एक स्टैंडर्ड के हैं वो तैयार हो जाएंगे। और सबसे अच्छी चीज़ ये है कि MCQ क्वेश्चन जब हम लोग करते हैं तो उसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है वो ये होती है कि जो हम प्रैक्टिस बुक लिए रहते हैं उसमें पता नहीं रहता है कि करेक्ट आंसर कौन सा है, लेकिन चूंकि जो आयोग के प्रश्न हैं और आयोग के ही आंसर हैं तो इसमें हमें डाउट की कोई गुंजाइश नहीं होती है। उम्मीद है दोस्तों कि आप लोगों को लेक्चर आज का पसंद आया होगा और यदि पसंद आया हो तो आप लोग लाइक करिए, कमेंट करके हमें बताइएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा। धन्यवाद।